Guys, good morning and welcome back to my channel. आप सबका स्वागत है। तो गाइस आज आ, मैं आपके साथ अपनी बहुत ही अच्छी रेसिपी जो है वो शेयर करने वाली हूँ, जो मैं आ, कभी भी मैं मतलब डिनर हो, मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट हो या लंच में ले सकते हैं। और ख़ासकर जो आ, अपना वेट लॉस कर रहे हैं जो उस प्रोसेस में, तो इस pudding जो pudding जो आप स्मूदी कह सकते हो, इसको आप खा सकते हैं। इससे वेट भी लॉस होगा और आपकी हेल्थ भी मेंटेन रहेगी। आ, मैं भी इसको लेती हूँ, मैं मॉर्निंग में ही लेती हूँ इस pudding को, आ, क्योंकि मैं भी वेट पे थोड़ा ध्यान देती हूँ कि ताकि मेरा वेट बढ़े ना। तो चलो गाइज़, जो फिटनेस की तरफ ज़्यादा ध्यान देते हैं, जो अपना वेट लॉस करना चाहती है, तो वो इस pudding या ब्लीक स्मूदी को ट्राई ज़रूर करें। तो मैं आपको बताती हूँ कि आज मैं आ, कौन सी रेसिपी आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो मैं उस रेसिपी का नाम है chiaseed स्मूदी या chiaseed आप pudding कह सकते हो उसको। तो ये रहे chiaseed, ये लिए थे मैंने दो से ढाई चम्मच लिए थे। तो इनको मैंने रात को जो है पानी में भिगो के रख दिया ओवरनाइट के लिए, क्योंकि जब पूरी रात रखोगे तो ये थोड़े सॉफ्ट सॉफ्ट हो जाएंगे। तो मैंने इनको पूरी रात रखा हुआ था, तो अभी ये ऐसे हो गए, आप देख सकते हैं। ये दो चम्मच हैं और यहाँ पे मैं दो लोगों के लिए ये बना रही हूँ। तो उसके लिए मैंने जो इसमें जो डालना है, तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, chiaseed के साथ आप इसमें कॉर्नफ्लेक्स डाल सकते हैं या ओट्स डाल सकते हैं, तो आप इसमें ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। फ्रूट इसमें आप कुछ भी डाल सकते हो, इसमें आप फ्रूट ऐड कर सकते हो। पर हाँ, इसमें एक चीज़ आप ऐड नहीं कर सकते, वो है आपकी जो शुगर होती है वो आपने इस pudding में ऐड नहीं करनी है, क्योंकि आप अगर चाहते हो कि एक हेल्दी आपने रहना है, जब आप अपना वेट लॉस कर रहे हो, तो उसमें आपको शुगर जो है वो अवॉइड करनी है। तो मैं तो शुगर नहीं लेती, तो उसके लिए मैं इसमें ऐड करती हूँ जो भी फ्रूट आपके घर में अवेलेबल है या ड्राई फ्रूट है उसको आप ऐड कीजिए। तो गाइस मैं जो आज इसमें ऐड करने वाली हूँ, मैं आप देख सकते हैं यहाँ पे दो लोगों के लिए मैं बना रही हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आ, सबसे पहले आपने chiaseed लेना है, जितना इतना आप लेना चाहते हो आपने उसको डालना है बीच में। मैं ले रही हूँ दो चम्मच, एक गिलास बना रही हूँ मैं, एक जो है वो बना रही हूँ मैं सिर्फ chiaseed की pudding, और एक के साथ मैं cornflakes with chia seed pudding बना रही हूँ। तो उसके लिए मैंने कॉर्नफ्लेक्स ले रखे हैं। सबसे पहले आप क्या कीजिए, इसको कॉर्नफ्लेक्स को बीच में डालिए। अब ये हो गया, तो आप अपने chiaseed जो है वो इसमें डाल सकते हैं।
अब इसमें, अब ये डालने के बाद अब आप इसमें ऐड कर सकते हैं अपना मिल्क। मिल्क जो है वो आप ठंडा भी ले सकते हैं और गर्म भी, ये आपकी चॉइस है कि आप किस तरह की pudding चाहती हो। तो मैं जो है वो मैं ठंडा दूध इसमें यूज़ करती हूँ। तो एक कप जो है मैंने दूध लिया है, मैं दोनों में हाफ हाफ कर दूँगी। आप इतना डालिए। अब आप इसमें जो है आ, सबसे पहले जो है वो आप अपना, मैंने यहाँ पे लिया हुआ है वाटरमेलन, तो वाटरमेलन के क्यूब्स डालूंगी मैं कुछ, क्योंकि वाटरमेलन ऐसे स्वीटनेस को बढ़ाता है। तो आप सबसे पहले क्या कीजिए, इसमें वाटरमेलन डालिए। अब इसमें जो है मैंने थोड़ी सी लीची जो है वो भी ले रखी है, तो आप इसको निकाल के डाल सकते हैं फुल। और इसमें आप ऐड कर सकते हैं थोड़े से ड्राई फ्रूट, जैसे मैंने वॉलनट लिए है, यहाँ पे मैंने ओवरनाइट सोक करके रखे थे बादाम, वो ले सकते हैं। तो ऊपर से डालिए थोड़े थोड़े बादाम, ये डाल दिए आपने अपने, यहाँ पे आ गए आपके बादाम। तो गाइस आपकी जो है ये रही आपकी chiaseed pudding रेडी। तो आप इसे अपनी मॉर्निंग की ब्रेकफास्ट मॉर्निंग में ले सकते हैं, मतलब ब्रेकफास्ट की में ले सकते हैं, लंच डिनर जब भी आपका मन करे आप ले सकते हैं। मैं इसको ब्रेकफास्ट में लेती हूँ क्योंकि मैं दूसरी चीज़ें नहीं खाती, तो मैं इसको मॉर्निंग में लेती हूँ। तो ये खाने में भी बहुत टेस्टी है। तो चलो मैं अपनी वाली जो है वो आपके सामने ट्राई करती हूँ कि कैसी बनी है। ये देखिए, हम्म हम्म। ओके गाइस, अगर आ, आप भी लोग ये अपने घरों में ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना कि ये आपको आ, आपने बनाई तो आपको कैसी लगी। तो गाइस चलो मिलते हैं अब अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay home, stay safe और स्टे हेल्दी। हेल्दी रहना बहुत ज़रूरी है। Okay guys, bye bye bye.